नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh में कोरोना के मृत्यु के आंकड़े ठीक हो रहे मरीजों के आंकड़े, इन तमाम आंकड़ों में गड़बड़ियों की खबरें पहले भी सामने आई हैं। आंकड़े सही नहीं बताए जा रहे हैं, ऐसे आरोप भी लगाए गए हैं, आंकड़ों को छिपाया जा रहा है, ऐसी खबरें भी सामने आई। अब उज्जैन से इसी तरह का एक मामला सामने आया है, जहां पर एक अधिकारी के द्वारा आंकड़ों को लेकर दिया गया बयान सुबह कुछ और था और शाम को वो बयान बदल गया। कहा जा रहा है कि ये बयान कमलनाथ के ट्वीट करते ही शाम होते होते उनका बयान बदल गया। ये बयान क्यों बदला, क्या कारण था और बयान बदलने का, ये जांच का विषय है। लेकिन आपको पहले पूरा मामला बताते हैं। उज्जैन का ये मामला है। शनिवार को यहाँ पर महिला बाल विकास विभाग के assistant director Sabir Ahmad Siddiqui media को यह बता रहे थे कि किस तरह से राज्य सरकार कोरोना के कारण पीड़ित हुए उन बच्चों की मदद करने जा रही है जिनके सिर से माँ-बाप का साया उठ गया है या फिर अकेले पिता की मौत हो गई है। यहाँ पर असिस्टेंट डायरेक्टर यह बताते हैं कि आंकड़ा क्या है और बताते बताते उन्होंने आंकड़ा भी बता दिया। उन्होंने कहा कि जिले में 1311 ऐसे बच्चे चिन्हित किए गए हैं जिनके माता-पिता या सिंगल पेरेंट की मृत्यु कोरोना के कारण हुई है। यहाँ से फिर कांग्रेस ने इस पूरे मामले को उठाया, पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने ट्वीट किया और इस ट्वीट के बाद शाम होते होते एक और वीडियो असिस्टेंट डायरेक्टर का सामने आता है, जहां पर उन्होंने ये कहा कि इस तरह की भ्रामक खबरें फैलाई जा रही हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ का बयान आया कि जिले में कुल कोरोना से हुई मौत का कुल सरकारी आंकड़ा ही 171 है, फिर 1311 का आंकड़ा कैसे आया? यहाँ पर कुल मौत का आंकड़ा ही अम, सरकारी आंकड़ा अगर बात करें तो 171 बताया जा रहा है और अधिकारी के द्वारा 1311 ऐसे परिवारों को चिन्हित करना बताया गया है अपने बयान में। कमलनाथ ने अपने ट्वीट में यह भी कहा कि अब तो मुख्यमंत्री स्वीकार कर लें कि वास्तव में सरकार ने मौतों के आंकड़े छुपाने की बड़ी साजिश की है। कमलनाथ करीब डेढ़ माह पहले ही आ, काफी लंबे समय से कांग्रेस यह आरोप लगा रही है और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ के कई बार ये बयान सामने आए हैं कि सरकार सरकारी आंकड़ों को छिपा रही है, सरकारी आंकड़े जो हैं वो वास्तविकता से बहुत दूर हैं और मौत के आंकड़ों को छिपाया जा रहा है। अब अधिकारी के इस बयान के सामने आने के बाद कहीं ना कहीं फिर से कांग्रेस को एक मौका मिल गया है कि वह Madhya Pradesh सरकार को घेरें। अधिकारी के द्वारा दिया गया यह बयान 1311 मौत के आंकड़े बताए जाना और उसके बाद फिर एक और वीडियो जारी किया जाना जिसमें उन्होंने इन खबरों को भ्रामक बताया है। आपको भी सुनाते हैं कि पहले अधिकारी ने मीडिया कर्मियों से क्या कहा था और बाद में कौन सा वीडियो जारी किया है।
नमस्कार, ऐसे परिवार की कि जो कोविड 19 के कारण जिनकी मृत्यु हुई है, तो ऐसे परिवार की मदद करने के लिए आ गई है, क्योंकि मुखिया की मृत्यु हो गई तो जो है कमाने के लिए घर में कोई है नहीं। तो चूंकि हम लोग ऐसा डाटा कलेक्ट कर रहे हैं और अगर जिले की बात करें तो हमारे पास ऐसे 1311 परिवार हैं जिनके सिंगल पेरेंट्स की मृत्यु हुई है, पर उनके उज्जैन जिले के कतिपय इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ये सूचना प्रसारित की जा रही है कि उज्जैन जिले में 1311 व्यक्तियों की कोरोना से मृत्यु हुई है। ये सूचना भ्रामक और असत्य है। जिले में राज्य शासन के निर्देश पे सर्वे कराया गया था कि ऐसे बच्चे जिन जिनके माता या पिता किसी कारण से मृत्यु हो गई है, तो हमारे उज्जैन जिले में 1311 बच्चे ऐसे निकले जिनके माता या पिता की मृत्यु हो गई है विभिन्न कारणों से। आ, ये जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया द्वारा जो भ्रामक प्रसारित किया जा रहा है कि ये 1311 जो है ये व्यक्तियों की मृत्यु हुई है कोरोना से, ये असत्य है, इसमें कोई सत्यता नहीं है।